So guys I am starting with my skin care and यहाँ पे मैं यूज़ कर रही हूँ मामाअर्थ का विटामिन सी फेस टोनर और इसे मैं थोड़ा सा अपने पाम पे लूँगी और फिर अपने फेस पर अच्छे से इसको डैप डैप करके अप्लाई कर लूँगी। एंड गाइज ऑलवेज रिमेंबर कि आपको हमेशा अपने स्किन केयर में टोनर इंक्लूड करना चाहिए क्योंकि ये हमारे पोर्स को मिनिमाइज़ करने में काफ़ी ज़्यादा अच्छे से हेल्प करता है। नेक्स्ट मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ अल्प्स गुडनेस का सैंडलवुड जेल। इसका भी मैं थोड़ा सा ही अमाउंट अप्लाई करूँगी एंड ये भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा है गाइज़। अगर आपकी ऑयली स्किन टाइप है तो आपको ये काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगेगा क्योंकि ये काफ़ी ज़्यादा अच्छे से मॉइस्चराइज कर देता है फेस को। Next to moisturise my lips I am using this Blue Heavens lip balm in the flavour bubble gum. So now I am moving on to my eye makeup और यहाँ पे मैं यूज़ कर रही हूँ मेबलिन का age rewind concealer in the shade 130 medium और इसको मैं अभी अप्लाई करूँगी अपनी अंडर आइज़ पे और अपनी आईलिड्स पे और उसके बाद with the help of a damp beauty blender मैं अच्छे से इसको ब्लेंड कर लूँगी। नेक्स्ट मैं अपने आई बेस को सेट कर लूँगी with this N Y Bae Grand Empire compact with the help of a buffing brush. Now to shape and fill in my eyebrows I am using this Anastasia Beverly Hills eyebrow pencil. And guys ये ड्यूप है, ये मैंने एक इंस्टा स्टोर से परचेज़ करी थी तो मैं उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, अगर आप चेकआउट करना चाहो तो आप कर सकते हो। तो सबसे पहले मैं इसकी पेंसिल साइड यूज़ करूँगी और अपनी आईब्रोज़ को अच्छे से फिल इन करूँगी। मैं हैवीली नहीं जाऊँगी, मैं बिल्कुल नेचुरल ही जाऊँगी। नेक्स्ट मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ Huda Beauty rose gold remastered palette. ये भी ड्यूप है गाइस, मैंने सेम इंस्टा स्टोर से परचेज़ करी थी। तो सबसे पहले मैं ये कोरल पिंक सा शेड ले रही हूँ और इसको मैं अप्लाई करूँगी अपनी क्रीज़ पे, मतलब इससे मैं अपनी क्रीज सेट करूँगी अच्छे से। नेक्स्ट मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ ब्यूटी ग्लेज्ड का कलर बोर्ड और उसमें से मैं पिक करूँगी डार्क पिंक शेड और इसको भी मैं अप्लाई करूँगी अपनी क्रीज़ पर ही। इसको भी मैं पूरी तरीके से अपनी क्रीज़ पर अप्लाई करूँगी और हल्का हल्का सा मैं इसको अपने आउटर वी पे भी अप्लाई करूँगी ताकि मेरा आउटर वी भी काफ़ी ज़्यादा अच्छे से डीपन अप हो जाए। नेक्स्ट मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ वेट एंड वाइल्ड का फोटो फोकस कंसीलर और यहाँ पे मैं इसको अपनी क्रीज़ कट करने के लिए यूज़ करूँगी। क्रीज़ कट करने का मतलब ये है कि मैं इसको अपनी पूरी आईलिड पे अप्लाई करूँगी क्रीज़ तक और हल्का हल्का सा मैं इसको ब्लेंड भी करती जाऊँगी। नेक्स्ट मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ Focallure burning eye shadow palette और उसमें से मैं पिक करूँगी एंटिक वाइट शेड। ये काफ़ी ज़्यादा सुंदर baby pink kind of shade है और इसे मैं अप्लाई करूँगी अपनी आईलिड पे जहाँ पे मैंने पूरी अपनी क्रीज कट करी थी, मतलब मैं इसको अप्लाई करूँगी अपने उस एरिया पे जहाँ पे मैंने कंसीलर अप्लाई किया था। नेक्स्ट मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ Swiss Beauty liquid eye shadow in the shade zero two diamond dust और एक छोटे से लाइनर ब्रश की हेल्प से मैं इसको अप्लाई करूँगी अपनी क्रीज पे ताकि कट क्रीज का काफ़ी ज़्यादा अच्छे से इफेक्ट आए।
नेक्स्ट मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ ब्यूटी ग्लेस्ड पैलेट और उसमें से मैं पिक करूँगी baby pink shimmery shade same liner brush की हेल्प से और इसको भी मैं उस लिक्विड आई लाइनर के ऊपर ही लगाऊँगी ताकि सिल्वर के साथ साथ हल्का सा पिंकिश इफेक्ट भी आए। And then for eye liner I am using this Belle Voste liquid eye liner in the shade black और इसकी हेल्प से मैं एक medium thick winged eye liner draw करूँगी। मैं यहाँ पे ज़्यादा मोटा लाइनर इसलिए ड्रॉ नहीं करूँगी वरना वो कट क्रीज के इफेक्ट के साथ काफ़ी ज़्यादा बोल्ड लगेगा, इसलिए मैं यहाँ पे medium thick winged eye liner ही ड्रॉ करूँगी। And then to curl my eyelashes I am using this Maybelline Hypercurl Volume Express mascara. And guys आगे जाकर के मैं इस लुक में फॉल्सेस भी अप्लाई करूँगी, बट अगर आप फॉल्सेस के साथ कंफर्टेबल नहीं हो तो आप किसी भी मस्कारा के दो कोट्स अप्लाई कर सकते हो, आपको ऑलमोस्ट सेम वॉल्यूम और लेंथ मिल जाएगी। नेक्स्ट इसके बाद मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ N Y Bae blurring perfect primer और इसका भी मैं थोड़ा सा ही अमाउंट लूँगी और अच्छे से इसको अपने फिंगर्स के बीच में रब करके मैं इसको अपने टी जोन पे फोकस करते हुए अप्लाई करूँगी क्योंकि मेरा टी जोन काफ़ी ज़्यादा ऑयली है। एंड गाइज ये प्राइमर भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, मैट फिनिश प्रोवाइड करता है ये। And next time using this Pond's BB cream और सबसे पहले मैं इसको डॉट डॉट करके अपने पूरे फेस पे अप्लाई करूँगी ताकि काफ़ी ज़्यादा इवनली अप्लाई हो ये। और उसके बाद with the help of a damp beauty blender मैं अच्छे से इसको ब्लेंड कर लूँगी। And guys I don't think so कि इसमें ज़्यादा शेड्स आते हैं, इसमें बस मेरे ख्याल से दो या तीन शेड्स ही आते हैं। और जो मेरा शेड है वो मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, आप चेकआउट कर सकते हैं। और गाइज़ आपको हमेशा ये वाली चीज़ याद रखनी है कि आपको हमेशा आपका जो बेस है ना वो डैबिंग मोशन में ही ब्लेंड करना है। अगर आप ड्रैग करके ब्लेंड करोगे ना तो बहुत ही ज़्यादा पैची लुक आएगी और बिल्कुल भी नेचुरल लुक नहीं आएगी और थोड़ी ही देर में आपका makeup काफ़ी ज़्यादा केकी लगने लग जाएगा। Next for my concealer I am using this Maybelline age rewind concealer और इसको मैं अप्लाई करूँगी अपनी अंडर आइज़ पे, ब्रिज ऑफ द नोज़ पे, थोड़ा वहाँ जहाँ पे मुझे एक्ने स्कार्स हैं। बेसिकली आपको कंसीलर वहाँ अप्लाई करना होता है जहाँ पे आपको थोड़े बहुत स्कार्स हैं या फिर आपको थोड़ी पिगमेंटेशन का इशू है, और आप कंसीलर वहाँ पर भी अप्लाई कर सकते हो जहाँ पे आपको फेस के पार्ट्स थोड़े से हाईलाइट करने हैं। Now to set my base I am using this N Y Bae Grand Empire compact and यहाँ पे मेरा शेड है आइवरी और एक बफिंग ब्रश की हेल्प से मैं इसको अच्छे से अप्लाई करूँगी। तो अब मैं आ रही हूँ दोबारा से मेरे आई makeup पे जो कि थोड़ा सा इनकम्प्लीट रह गया था। तो अब मैं यूज़ कर रही हूँ N Y Bae deep intense kohl kajal in the shade black और इसको मैं अप्लाई करूँगी अपनी लोअर वाटर लाइन पे। नेक्स्ट फॉर ब्रॉन्जिंग यहाँ पे मैं यूज़ कर रही हूँ S F R colour contour palette और उसमें से मैं ये ब्रॉन्जर शेड और एक कॉन्टोर ब्रश की हेल्प से मैं अच्छे से अपने यूजुअल एरियाज़ को ब्रॉन्ज कर लूँगी, जैसे कि मेरी jaw line, cheek bone, forehead. And then for blush मैं सेम पैलेट यूज़ करूँगी ये एस एफ आर वाली और उसमें से मैं दोनों ब्लश शेड को मिक्स करके अपना ब्लश अप्लाई करूँगी। Next for highlighter I am using one of my favourite highlighter which is this Maybelline Master Chrome highlighter in the shade hundred molten gold और एक फ़ैन ब्रश की हेल्प से मैं अपने यूजुअल एरियाज़ को हाईलाइट कर लूँगी, जैसे कि मेरी cheeks, forehead, bridge of the nose और cupid's bow. And lastly for lipstick I am using this N Y Bae matte matte lip crayon in the shade you are my girl crush.